Hello friends and dear students, आज हम pharmaceutical chemistry diploma in pharmacy first year new syllabus के अंतर्गत Ketamine Hydrochloride को देखेंगे। इस वीडियो में हम लोग Ketamine Hydrochloride की chemistry, nomenclature, properties, uses, stability, storage, formulation इत्यादि को आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस एजेंट की chemistry और nomenclature का। Ketamine Hydrochloride, जैसा कि हमने क्लासिफिकेशन में देखा था, ये एक General Anesthetic Agent के तरीके से यूज किया जाता है। बहुत ज़्यादा इसका यूज आज के समय पे नहीं होता है, लेकिन फिर भी एक जनरल एनेस्थेटिक के तरीके से इसका प्रयोग किया जा सकता है। इस, अगर इसको हम लोग केमिकल क्लासिफिकेशन देखा जाए तो ये एक एराइल साइक्लोहेक्सिल अमीन ग्रुप होता है। अब आप में से कई सारे लोगों के मैसेज आते हैं कि सर हिंदी में बताइए। देखिए भैया, मैं हिंदी में ही बता रहा हूँ, लेकिन जो हम लिखते हैं वो इंग्लिश में एकदम शॉर्ट, आप कह सकते हो कि पॉइंट वाइज लिखते हैं ताकि आसान तरीके से आप लिख सको। एक जो ज़रूरी बात वो ये है कि इंग्लिश में आंसर करने पर आपके मार्क्स अच्छे आएंगे और ये इंग्लिश आसान है। हिंदी लिखना इसके लिए मुश्किल हो सकता है, लेकिन इंग्लिश लिखना इसके लिए क्या है, आसान है। तो आइए कोशिश करते हैं। ये देखिए, इसको अगर ध्यान से देखा जाए तो ये बता रहा है कि यहाँ पर एक एराइल रिंग है, यानी कि एक एरोमेटिक रिंग है, एक साइक्लोहेक्सिल रिंग है। साइक्लोहेक्सिल का मतलब हो गया कि साइक्लोहेक्सेन, अ, जैसी रिंग है, और एमीन ग्रुप है। एमीन ग्रुप का मतलब होता है एनएच या अमीनो ग्रुप यहाँ पर आपको देखने को, या सब्स्टिट्यूटेड अमीनो ग्रुप यहाँ पे देखने को आपको मिलेगा। अगर हम इसको और एलोबरेट करते हैं तो हमें पता चलता है कि ये एक साइक्लोहेक्सेनोन डेरिवेटिव है। What is cyclohexanone, आइए इसको ध्यान से देखते हैं structure को, तो और क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, अगर इस रिंग को यहाँ ध्यान से देखें, ये छह कार्बन की एक रिंग है, one two three four five six, छह कार्बन की एक सिंपल रिंग है। ये बेंजीन रिंग नहीं क्योंकि यहाँ पे डबल बॉन्ड्स नहीं है। हर कार्बन के पास यहाँ पर जो है दो दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं, ठीक है। तो इसे हम क्या बोलेंगे कि एक साइक्लो, अ, हेक्सेन रिंग। अब इस साइक्लोहेक्सेन रिंग के एक पोजीशन पर या किसी एक कार्बन के ऊपर अगर आप दोनों हाइड्रोजन हटा करके ऑक्सीजन जोड़ देते हैं डबल बॉन्ड लगा के, यानी कि एक कीटोन में कन्वर्ट कर देते हैं, तो अब इसका नाम हो जाता है साइक्लोहेक्सेनोन। अब इस कीटोन में, क्योंकि कीटोन ग्रुप सबसे बड़ा होता है इसीलिए नंबरिंग हम लोग यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, और दूसरे नंबर का कार्बन जो है, इस दूसरे नंबर के कार्बन पर दो जो है सब्स्टिट्यूएंट लगाए गए हैं। पहला जो हमारा सब्स्टिट्यूएंट है वो एक मिथाइल अमीनो, हमने कहा था अमीन ग्रुप होगा, एक सब्स्टिट्यूटेड अमीन ग्रुप है, यानी कि एक मिथाइल अमीनो ग्रुप लगा हुआ है, मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, अमीनो ग्रुप के ऊपर एक हाइड्रोजन को हटा करके सी एस थ्री लगाया, तो इसे क्या कहेंगे, मिथाइल अमीन। और ये मिथाइल अमीन कहाँ लगा हुआ है, दूसरे नंबर के कार्बन पर। इसी तरीके से इस बेंजीन, अ, सॉरी, इस साइक्लोहेक्सेनोन रिंग के दूसरे कार्बन के ऊपर एक और सब्स्टिट्यूशन लगा हुआ है। इसको अगर ध्यान से देखें तो ये एक बेंजीन रिंग है और इस बेंजीन रिंग के दूसरे कार्बन के ऊपर क्या लगा हुआ है, एक क्लोरो लगा हुआ है। तो इसे हम इस सब्स्टिट्यूएंट को क्या बोलेंगे, टू क्लोरोफिनाइल। ये टू क्लोरोफिनाइल जो है वो हमारे साइक्लोहेक्सेनोन के दूसरे कार्बन के ऊपर लगा हुआ है, इसीलिए हम कह सकते हैं कि ये एक साइक्लोहेक्सेनोन डेरिवेटिव है, जहां पर दूसरे पोजीशन पर, this this meaning is this second number, दूसरे नंबर पर टू क्लोरोफिनाइल और टू मिथाइल अमीनो सब्स्टिट्यूएंट लगे हुए हैं। और अगर इसको हम लोग एच सी एल के साथ ले लेते हैं तब इसे हम लोग जनरली ये जो structure है वो Ketamine का है, और अगर इसके साथ आप एच सी एल का सॉल्ट फॉर्मेशन कर रहे हैं तब इसे हम क्या कहते हैं, Ketamine Hydrochloride. तो this is the structure of ketamine hydrochloride और यही इसकी क्या आप कह सकते हैं chemistry भी है। अगर हम इसी structure से इसका nomenclature भी आप निकाल सकते हो, क्योंकि हम बार बार बताते हैं आईयूपीएसी nomenclature जो होता है वो structure के ऊपर बेस होता है। तो आप ध्यान से देखिए क्या करना है इसमें, आईयूपीएसी nomenclature में एबीसीडी के हिसाब से हम लोग लगा देते हैं। अगर एक से ज़्यादा सब्स्टिट्यूएंट होते हैं, दो सब्स्टिट्यूएंट दिखाई दे रहे हैं, सी पहले आता है, एम बाद में आता है एबीसीडी में, इसीलिए सी को पहले लगा दिया। It is two, this is the two, two chlorophenyl, two chlorophenyl हो गया, two methyl amino, this is two methyl amine group है, बट जब आईयूपीएसी nomenclature में लिखेंगे तो इसे ऐसे सब्स्टिट्यूएंट लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, two methyl amino, this is the cyclohexanone, तो साइक्लोहेक्सेनोन, तो नाम बन गया two two chlorophenyl two methyl amino cyclohexanone, जो कि इसका आईयूपीएसी nomenclature है। आम बोलचाल की भाषा में इसे Ketamine HCl के नाम से जानते हैं या Ketamine Hydrochloride, तो आप इसे कह ही रहे हैं। नेक्स्ट, अगर इसी को उल्टा करके लिख दीजिए, इसको पहले लिख दीजिए, इसको बाद में लिख दीजिए, ये भी कुछ किताबों में आपको इस तरीके का भी नाम या कुछ वेबसाइट्स पे आपको इस तरीके का भी नाम देखने को मिलता है। This is two methyl amino two two chlorophenyl cyclohexanone, इसको पीछे कर दिया, इसको आगे कर दिया, बट आईयूपीएसी में हमेशा सी पहले आएगा, एम बाद में आता है एबीसीडी के हिसाब से। नेक्स्ट is properties. Properties की बात करें तो बहुत ही सिंपल सा ये कंपाउंड देखने को हमें मिल सकता है। अगर हम Ketamine की बात कर रहे हैं तो वो जनरली पाउडर फॉर्म में, क्रिस्टलाइन पाउडर के फॉर्म में या फाइन पाउडर के फॉर्म में हमें देखने को मिलता है। लेकिन इसका प्रयोग जब हम करते हैं अपने शरीर के ऊपर तब इसे हम सोल्यूशन के फॉर्म में करते हैं, इसका इंजेक्शन के फॉर्म में हमें लेना पड़ता है, हम इसे टैबलेट या इत्यादि बना करके नहीं लेते हैं, इस बात का ध्यान रखना है। दूसरा, कलर की बात करें तो ये कलर या ऑफ वाइट कलर का हमें देखने को मिलता है, यानी कि बहुत सफ़ेद नहीं होगा, ऐसा भी हो सकता है। ऑर्डर की बात करें तो जनरली इसमें किसी प्रकार की कोई सुगंध नहीं होती और इसकी कोई सुगंध लेने की ज़रूरत भी नहीं है, टेस्ट और सुगंध लेने की इस कंपाउंड की कोई आवश्यकता नहीं है। फिर भी अगर टेस्ट की बात करें, क्योंकि पाउडर है, कुछ लोगों ने ज़रूर लिया होगा, तो बहुत ढूंढने पे मुझे मिला एक दो जगह पे कि ये जो है बिटर और अनप्लीजेंट होता है, यानी कि काफ़ी कड़वा लगता है खाने पर, काफ़ी ज़्यादा कड़वा होता है और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। एक इसके साथ साइड इफेक्ट भी है, इसकी एक जो प्रॉपर्टी हम उसे कह सकते हैं कि ये हेलुसिनेशंस कॉज कर सकता है। जब इसे कोई व्यक्ति शरीर के अंदर लेता है तो उसे अजीब अजीब से ख्याल आने लगते हैं, आसपास की चीज़ों से उसका मनमुटाव होने लगता है। इस कुछ इस तरीके की हरकतें ये कंपाउंड कर सकता है। मेल्टिंग पॉइंट की बात करें तो काफ़ी हाई मेल्टिंग पॉइंट है इसका, ये दो सौ बासठ दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस तक इसका मेल्टिंग पॉइंट होता है। सॉल्युबिलिटी की बात करें तो आसानी से वाटर में सॉल्युबल है, मेथेनॉल में सॉल्युबल है, इथेनॉल में सॉल्युबल है, तो इसीलिए हम लोग इसे वाटर में सॉल्युबल है तो इंजेक्शन के फॉर्म में जनरली ले लेते हैं। स्टेबिलिटी और स्टोरेज की बात करें तो एक बड़ी खास बात पता चली कि अगर पता चलती है स्टेबिलिटी देखने पर इसकी कि अगर आप इसे हीट करते हैं, मतलब इसे गर्म किया जाता है थोड़ा, तो ये गर्मी पा करके डिकम्पोज होने लगता है और इसकी वजह से इसमें से डिफरेंट डिफरेंट फ्यूम्स निकलती हैं जो कि टॉक्सिक हो जाती हो सकती हैं, जैसे नाइट्रस ऑक्साइड की गैस निकल सकती है, डिफरेंट क्लो, क्लोरीन जैसी गैसेस निकलने लगती हैं, तो यहाँ से काफ़ी टॉक्सिक फ्यूम्स निकल सकते हैं। इसीलिए हम एक दूसरी चीज़ ये है, अगर लाइट के एक्सपोजर में आता है तो भी इसका कलर चेंज होने लगता है। अगर इसका वाइट कलर जो है वो चेंज होकर के कुछ डार्क कलर में बदल जा रहा है, ब्राउन कलर का हो जा रहा है, तो आप समझ जाइएगा कि अब इसकी क्वालिटी अच्छी नहीं रही और उसे लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। इसीलिए क्योंकि ये हीट या आ, क्या नाम है लाइट को पा करके, कई बार मॉइस्चर को पा करके ये प्रेसिपिटेट फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, लम्स बनने लगते हैं। तो इसीलिए इसको हम लोग स्टोर करते हैं वेल क्लोज कंटेनर में, जिसके अंदर हवा ना जाए, जिसके अंदर हीट ना पहुंचे। और दूसरी चीज़, डायरेक्ट हीट या लाइट से इसको हम लोग क्या करते हैं, बचा करके रखते हैं। सनलाइट में या लाइट सोर्सेज के अंदर आप इसको लेकर के नहीं जाएंगे। ये है इसकी स्टेबिलिटी एंड स्टोरेज। Uses की बात करें तो ये एक General Anesthetic Agent है और इसको जनरली हम लोग उस जगहों पे यूज़ करते हैं क्योंकि इसका ड्यूरेशन ऑफ एक्शन बहुत कम होता है, यानी कि बहुत ही कम समय तक अपना एक्शन ये शो करा पाती है। इसीलिए इस ड्रग को हम लोग जनरली शॉर्ट टर्म डायग्नोस्टिक, जैसे कि कोई चीरा लगा करके या दांत इत्यादि का कोई सर्जरी कर रहे हैं, वहाँ का डायग्नोसिस करनी है कि प्रॉब्लम क्या है, तो दर्द हो सकता है, तो उस दर्द से बचाने के लिए छोटी समय के लिए अगर कोई सर्जरी या डायग्नोस्टिक प्रोसीजर किया जा रहा है तब हम लोग इसको as a general anaesthetic use कर सकते हैं। इसका साइड इफेक्ट्स बहुत ज़्यादा है, हेलुसिनेशंस कॉज कर दे रहा है, कंफ्यूजन होने लगती है, अलग अलग विचार आने लगते हैं, व्यक्ति जो है अजीब अजीब हरकतें करने लगता है, उसको आसपास के अपने इन्वायरमेंट, आसपास की चीज़ों में दिक्कतें आने लगती हैं समझने में उसको। तो इसीलिए इसका बहुत ही लिमिटेड यूज़ आज के समय में किया जाता है, यानी बहुत ज़्यादा ये यूज़ आज के समय पर नहीं होती, आपके सिलेबस में है इसलिए हम लोग पढ़ लें, बहुत ज़्यादा इसका प्रयोग अब नहीं होता। कुछ कंट्रीज़ में तो इसको प्रयोग करने पर बैन भी लगा हुआ है। अब बात करते हैं, आ, लेकिन एक अच्छी ड्रग है, छोटे सर्जरीज इत्यादि में हम इसका प्रयोग करते ही हैं और इसे लेने का जो तरीका है वो पेरेंटली ही है, यानी कि ये एक आप कह सकते हैं कि पेरेंटल General Anesthetic Agent है। इसको कभी भी हम लोग आ, क्या नाम है इनहेल नहीं करते या टैबलेट या कैप्सूल के फॉर्मेट में हमको इसको लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन की बात करें तो मैं बार बार बता रहा हूँ कि ये इंजेक्शन है, तो ये हमें इंडियन फार्माकोपिया में Ketamine Hydrochloride इंजेक्शन के रूप में और ब्रिटिश फार्माकोपिया में Ketamine HCl injection के रूप में देखने को मिलता है। ठीक है, ये दो तरीके के इंजेक्शन हो सकते हैं, एक तो पाउडर फॉर्म में इंजेक्शन है जिसको आप जो है रिकंस्टिट्यूट के फॉर्म में और उसको आप ले करके जैसे कि बीटा लैक्टम्स होते हैं रिकंस्टिट्यूट तो वो होता है, बट ये पाउडर फॉर्म में ही आपको मिलेगा। पाउडर फॉर्म में लेकर के उसमें आपने वाटर मिक्स करके इंजेक्शन कंप्लीट करके लगा सकते हैं, या लिक्विड प्रिपरेशन के रूप में, लिक्विड इंजेक्शन के रूप में भी आता है। मार्केटेड ब्रांड्स की बात करें तो काफ़ी सारी कंपनियां हैं जो इसको बनाती हैं, खास करके इंडिया की बात करें तो या इंडियन सब कॉन्टिनेंट की, तो यहाँ पर Aniket ten M G injection powder के फॉर्म में नियॉन लैब्स लिमिटेड बनाती हैं, जबकि एनिकेट ट्वेंटी एम एल यानी प्रिपरेशन लिक्विड प्रिपरेशन के रूप में जो इंजेक्शन आ रहा है वो भी नियॉन लैबोरेटरीज लिमिटेड बनाती हैं। कीटा वी इंजेक्शन के नाम से आता है स्विस फार्मा लिमिटेड के द्वारा, और कीटम इंजेक्शन के रूप में आता है या इस नाम से आता है, मार्केट में मिलता है आपको, ये मिलता है सन फार्मा से। ट्रोइका पेरेंटल्स या ट्रोइका फार्मास्यूटिकल्स का जो पेरेंटल सेक्शन है वो इसे कीटा मैक्स इंजेक्शन के रूप में या इस नाम से इसको इस ब्रांड नेम के नाम से मार्केट में लेकर के आता है। मॉडर्न लेबोरेटरीज जो है इसे Ketamine H C L ten M G के इंजेक्शन के रूप में देती हैं, जबकि थेमिस मेडिकेयर जो है वो कीटामिन किटमाइन इंजेक्शन के नाम से इसे मार्केट में उतारता है। अदर जो नेम है जो कि डिफरेंट कंट्रीज़ में हमें देखने को मिलते हैं, इसके कुछ कॉमन नेम में भी ये आ जाते हैं क्योंकि इतने फेमस ब्रांड्स हैं ये, that is Ketaset, कीटा कीटानेट्स और कीटोलैर। ये जो ब्रांड्स हैं ये अलग अलग कंट्रीज़ में या अपनी कंट्रीज़ में भी कई जगहों पर देखने को मिल सकते हैं। तो ये था आज का हमारा टॉपिक जहाँ पे हमने Ketamine Hydrochloride को आसान तरीके से समझने की कोशिश की, जो भी कुछ आपके सिलेबस में है उसके हिसाब से। एक चीज़ हम लोग कहना चाहते हैं, आपने ज़रूर वीडियो देखा होगा कि हमने अपना मोबाइल एप्लीकेशन लेकर के आए हैं जहां पर हम लोग समय समय पर जो कोर्सेज़ हैं वहां पर अपलोड कर रहे हैं और फ्री एंड पेड दोनों कोर्सेज़ आपको वहां पे देखने को मिल रहे हैं। तो आप में से अगर किसी व्यक्ति ने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है एप्लीकेशन को तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसे डाउनलोड करें, देखें, कोई सजेशंस हो तो वो सजेशंस भी आप हमें दे सकते हैं ताकि हम उसे ठीक करें। या बाकी इस क्वेश्चन से या इस टॉपिक से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो आपको, कोई क्वेश्चन हो आपके, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उसको हम आंसर करने की कोशिश करेंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।